कि प्रती दिन जो है हम लोग 10,000 करेंगे करेंगे लेकिन पिछले 2-3 दिन को छोड़ करके बाकी सारे महीनों का अगर हम उसत अगर बिहार का निकालते हैं तो पूरे देश भर में सबसे कम है और निराशा जनक है अब बलकि सबसे जादा करोना का कहर पूरे देश में अगर द आकणों के साथ जो है खिलवार कर रही है सही चीज लोगों को नहीं बता रही है एक दिन की जो टेस्टिंग होती है उसको दो दिन में करके बता रही है अगर उधारन हम दे तो माली जे एक दिन में अगर 2000 लोग पॉजिटिव पाए गए तो आज बताएगी कि 1100 लोग पॉजिटिव पाए गया है पहले भी आप लोग देखेंगे कि जो प्रधान सचीते सुबह 11 वजी प्रेस कॉंफेंस करके बताते थे फिर शाम में भी पांच में प्रेस कॉंफेंस करके चीजों को बताते थे क्या इसी वज़े से पारदर्शिता उन्हेंने रखी क्या इस से उनका तबादला किया गया हम नितीश कुमार जी से पूछना चाहिए और हम लोगों की मांग है कि भाई जिस दिन जितने पाए गए पॉजिटिव उतना सही आकरा सरकार को देना चाहिए ना कि एक दिन का दो दिन में विस्तारित रुप्षे करके जो है वह बता दी है व आशा है और सब लोग जो है नितीश कुमार जी के विफलता को देखते हुए जो सेंट्रल जो है केंदर सरकार जो है वह एक कमिटी भेजरी है आज और हम तो धन्यवाद देंगे कि जो कमिटी आ रही है बिहार की जमीनी हकिकत को देखते हुए जानते हुए और जो खत्रा जो को देखते हुए जो कि संट्रल कमिटी जो आ रही है ये नितीश के विफलताओं को लेकर के ये कमिटी जो है भेजी जा रही है विद Was The word is running against time to develop the covered 19 vaccine major global pharmaceutical giants on engaged in the campaign with feverish pace one of the major pharmaceutical powerhouses in the world, India, is also actively engaged in developing the vaccine. Two vaccine being developed in India have been given approval for human trials by the DGCI. Union Health and Family Welfare Minister Dr. Harshwardhan has said that the fight against Covid-19 has entered a decisive phase as the human trials of Indian vaccine begin. He tweeted, between twitter, human trialsin indien vaccine begin, the fight几g cost COVID-19 is now in a decisive phase,ćforts to develop the怎么样 vaccines for the past many months start giving positive signs....we will soon win out the war against the pandemic!! Dr Hajwazhin said that the initial trials on humans did not have any side effects. The trial will be in two phases and is being done at 14 research institutes. the emphasis remains on safety and screening the ICMR scientists are keeping a constant vigil on the developments the GCI has permitted two vaccines to go in for the first and second phase of human clinical trials one vaccine is developed by the bharat biotech international limited in collaboration with the Indian council of medical research the other vaccine is being developed by Zydas Kadeela healthcare limited the two Indian vaccine candidates have undergone successful इस और अप्रूटोर्स के काई में अप्रवा realm old toxicity studies in rats, mice, and rabbits. This data was submitted to the DGCI, following which both got clearance to start an earlyились human trials. Human clinical trials for COVAξE ne have been initiated across the country in 375 volunteers, including three at Brahatak's Postgraduate Institute of Medical Sciences. The three persons have shown no adverse side effects. हम सब के लिए हर्याना में और पूरे देश में ये एक बहुत अच्छी खबर है कि कोविट के बिमारी जिसके लिए कोई रोग थाम के लिए अभी तक कोई वैक्सिन नहीं बना है उसके लिए भारत में भी इसकी शुरुआत हो गई है और शुरू में अभी तीन संस्थानों क वैक्सिन को वैक्सिन का आज हुमन ट्रायल रोटक पीजे में अरंब किया गया है आज तेन लोगों को वो द्वा देकर देखी गई है और उनका कोई भी नेग्टिव इंपक्ट देखने को नहीं मिला रहा है उल इंडिया इस्टिटूट अच्छी डेली विल सार्ट हुमन जाएंसित टू अपक्सिन का करता है इस ट्राय已经मोर है किसे किया है गिजिश, विली में है।स होुमन ट्रेण स्टित कोम चन्स को़यों कोाय चन्सित्तित्रा की सुलीश करों किस्ट दिले तीमें कोई टेखने हिमिक वहा को सपीन ग्रों कोई भीमे में सिहां जा प्रοब ब आगो भीचिन से तोजमेत उना में उना थाजिए विर्ट ऑटक्षा टेंटेर ऑानी गर्ट रटिट ग्सफूर्ट एंड एंट पने निज़ंदे पिर्ट रटिटे जाल्स के लिए कि लिए में ठने कि एक झान वेख कि टूड़ गिजासे अभाण के विल ऑुटेते एंटेर झाल झाल